आपने एक चीज देखी होगी कि यहाँ पे अगर पहले तो ये ग्रुप कैसा होता है, ये ग्रुप भैया आपका कुछ ऐसा सा दिखता है, this is your carboxylic acid, ठीक है, ये हमारा carboxylic acid है, इसके अंदर आपका एसिड ग्रुप आ जाता है। तो हम लोग यहाँ पे क्या-क्या एक्सपेक्ट करने वाले हैं, इसमें कुछ-कुछ बातों का ध्यान रखना है। पहली बात, आप अगर देखोगे तो जो मेरा जी ग्रुप है, ओवरऑल क्या हुआ, ओवरऑल जी ग्रुप को हमने रिप्लेस कर दिया है आपके न्यूक्लियोफाइल से। अगर मैं नेट चेंज देखूं, ओवरऑल चेंज देखूं, तो यहां से यहां पे क्या हुआ है, सब्स्टिट्यूशन हुआ। देखो जरा, अब कुछ बुक्स में ना ड्रास्टिक कंडीशंस में प्रोडक्ट बना देते हैं, मैं वो लिख देता हूं अगर आप चाहते हो, बट अदरवाइज नॉर्मल कंडीशन में अगर रिएक्शन आता है तो आप इसका प्रोडक्ट नहीं लिखोगे। सो हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल भी आप सब लोगों के, this is your Nikhil sir, और आज हम लोग लेके आए हैं carboxylic acids का वन शॉट डिस्कशन, बेसिकली इसका पूरे का पूरा माइंड मैप। तो उम्मीद करते हैं इससे पहले एल्डिहाइड कीटोन्स का आप लोगों ने माइंड मैप लगा लिया होगा। अ, इसको हम दो पार्ट्स में कवर कर रहे हैं ताकि हमारे रिएक्शंस जो सेपरेट रिएक्शंस हैं वो हम लोग यहाँ पे ज्यादा उसको इंपॉर्टेंस दे पाए। यस, क्या एल्डिहाइड कीटोन्स के बिना सर ये लेक्चर लगाया जा सकता है? Answer is no. Aldehyde ketones पहले आपको पढ़ना होगा, तभी आप ये लेक्चर में थोड़ा सा ज्यादा मतलब रिएक्शंस को अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं carboxylic acid one shot के साथ। तो सबसे पहले आ रहा है भाई इसके अंदर, that is sir what exactly is the carboxylic acid, ठीक है। मतलब आपने एक चीज देखी होगी कि यहाँ पे अगर पहले तो ये ग्रुप कैसा होता है, ये ग्रुप भैया आपका कुछ ऐसा सा दिखता है, this is your carboxylic acid, ठीक है, ये हमारा carboxylic acid है, इसके अंदर आपका एसिड ग्रुप आ जाता है। तो हम लोग यहाँ पे क्या-क्या एक्सपेक्ट करने वाले हैं, एक तो हम लोग कुछ एसिडिक रिएक्शंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि इसके पास क्या है, इसके पास आपके पास एक क्या आ गया है, एसिडिक हाइड्रोजन। तो एक तो हमारे पास एसिडिक हाइड्रोजन आने वाला है, एक तो इस तरह एसिड बेस्ड रिएक्शंस एक्सपेक्ट करेंगे। कुछ इसके पास एक आता है स्पेशल टाइप का रिएक्शन, एक तो एसिड बेस्ड रिएक्शन हो गया, एक आता है there is something called S N A E reactions. क्या है ये एस एन ए ई reactions, ये अभी समझते हैं। तो ये मोटे-मोटे इस टाइप के रिएक्शंस देता है। तो let's start and let's understand what exactly is carboxylic acid going to do, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास आ रहा है, अ, इसका मैकेनिज्म देख लेते हैं पहले, वही जो अभी मैं बता रहा था ना आपको किस तरह से ये रिएक्शन करता है। ये मैकेनिज्म को अभी हम लोग देखते हैं। पहले मान लो ये carboxylic acid है, यहाँ पे मैंने एक्चुअली लिख दिया है ग्रुप जी। carboxylic acid में ये ग्रुप जी क्या हो जाता है आपका, OH हो जाता है, ठीक है। ऐसे और भी हमारे पास डेरिवेटिव्स होते हैं carboxylic acid के। अगर जी की जगह पे Cl लगा दोगे तो वो क्या कहते हैं आपका एसिड क्लोराइड बन जाएगा। जी की जगह पे कोई RO group लगा दोगे तो वो एस्टर बन जाएगा। जी की जगह पे NH2 लगा दोगे तो अमाइड बन जाएगा। इस तरह से चलता है। तो पॉइंट बीइंग कि मैं आपको पूरा डिस्कशन इन सब मैकेनिज्म्स को एक साथ कंबाइन कर रहा हूं। कैसे रिएक्शन होता है देखो यार, ये हमारा न्यूक्लियोफाइल है, ये क्या करेगा, ये इस कार्बोनिल कार्बन पे, पहले कार्बोनिल कार्बन पे फोकस करो, ये कार्बन और ऑक्सीजन में ऑब्वियसली ऑक्सीजन क्या होता है, डेल्टा नेगेटिव चार्ज दिखाता है ये, ठीक है, और कार्बन क्या होएगा अकॉर्डिंगली वो डेल्टा पॉजिटिव चार्ज दिखाएगा, क्योंकि क्या है, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, वो इलेक्ट्रॉन्स कार्बन अपने कार्बन से खींच लेगा। तो ये नेगेटिव इस पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होगा और ये जाके इसके ऊपर अटैक करेगा। और यही जो फर्स्ट स्टेप होता है, this is the rate determining step, मतलब ये स्लो स्टेप हुआ तो इसी पे रेट मायने रखेगा, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा, फिर अपने पास आर ये सी, वो बॉन्ड ऊपर वाला ब्रेक कर जाएगा, इधर लगा हुआ है जी ग्रुप, इधर लगा हुआ है भाई आपका न्यूक्लियोफाइल। अब ये वापस आएगा, यस ये वापस आएगा तो कार्बन पांच बॉन्ड तो बना नहीं सकता, तो अब की बारी जी ग्रुप आपका लीव कर जाता है। तो अब जो मैकेनिज्म दिखेगा, मतलब जो आपका प्रोडक्ट दिखेगा वो ये आ जाएगा और न्यूक्लियोफाइल हमारा साथ में लगा हुआ है। तो ये इस स्टेप में हमारा क्या होता है, पूरे का पूरा कार्बोक्सिलिक एसिड्स और बाकी उसके डेरिवेटिव्स रिएक्शन दिखाते हैं। इसमें कुछ कुछ बातों का ध्यान रखना है। पहली बात, आप अगर देखोगे तो जो मेरा जी ग्रुप है, ओवरऑल क्या हुआ, ओवरऑल जी ग्रुप को हमने रिप्लेस कर दिया है आपके न्यूक्लियोफाइल से। अगर मैं नेट चेंज देखूं, ओवरऑल चेंज देखूं, तो यहां से यहां पे क्या हुआ है, सब्स्टिट्यूशन हुआ। देखो जरा, ये सब्स्टिट्यूशन हो रहा है, बिल्कुल। किसका सब्स्टिट्यूशन हो रहा है, न्यूक्लियोफिलिक। तो दिस इज सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफाइल का हो रहा है, तो उसको न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन आप लिख सकते हो, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हुआ। बट ध्यान रखने वाली बात यह है, इसके अंदर पहले क्या हो रहा था, पहले न्यूक्लियोफाइल का एडिशन हुआ, तो यहां पे क्या हो रहा है, एडिशन हो रहा है। यस, एक बार एडिशन हुआ, यहां पे एडिशन हो गया, और दूसरी बार क्या हो रहा था, दूसरी बार आपका जी ग्रुप बाहर निकल रहा है, इस स्टेप में एलिमिनेशन हो रहा है। तो यहां पे मैं देख पा रहा हूं कि ये क्या कर रहा है, ये एलिमिनेशन दिखा रहा है। तो फर्स्ट स्टेप में आपका एडिशन दिखा रहा है, सेकंड स्टेप में आपका एलिमिनेशन दिखा रहा है। तो इन सबको ओवरऑल क्या हुआ, ओवरऑल तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो रहा है, लेकिन एडिशन एंड एलिमिनेशन की हेल्प से, इस वजह से इस पूरे कार्बोक्सिलिक एसिड के मैकेनिज्म को बोला जाता है एस एन। तो S N stands for substitution nucleophilic, A and E stands for addition and elimination. इस तरह से होता है, इसको बोल, बोला जाता है एस एंड ई ही मैकेनिज्म। सो ये, ये वाले मैकेनिज्म से रिएक्शंस करने वाला है, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे रिएक्शंस आप एस एन ई मैकेनिज्म से देखोगे। पहली बात तो ये। दूसरी बात, अगर मैं बात करूं इस मैकेनिज्म में स्लोएस्ट स्टेप कौन सा है, फर्स्ट वाला, ये हमारा स्लोएस्ट स्टेप है, तो मतलब इस पे रेट मायने रखेगा। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो रेट आपका आ रहा है वो कार्बन पे, मतलब न्यूक्लियोफाइल कार्बन पे क्यों पहुंचेगा, क्योंकि कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है। तो जितना कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज ज्यादा होगा उतना ये रिएक्शन ज्यादा दिखाएगा। एग्री कर रहे हो इस बात पे, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल को कार्बन पे पहुंचना है, तो कार्बन पॉजिटिव होगा तभी न्यूक्लियोफाइल उसकी तरफ जाएगा, तो कार्बन पे ज्यादा पॉजिटिव चार्ज, रिएक्शन उतना ही ज्यादा। तो जो, और ये होगी पहली बात। दूसरा, अब ये जो इसके साथ लगे होंगे ग्रुप्स, जो भी कार्बन को पॉजिटिव चार्ज ज्यादा करवाएगा वो उतना ही रिएक्शन रेट इंक्रीज कर देगा। अगर ये आर ग्रुप कार्बन से मतलब कुछ भी अगर ग्रुप लगा होता, ये कार्बन को और पॉजिटिव करता, कैसे पॉजिटिव करता सर? इलेक्ट्रॉन्स इससे खींच लेता। तो जो माइनस एम ग्रुप होंगे, जो माइनस आई ग्रुप होंगे, वो क्या करेंगे? वो इसका रेट बढ़ाएंगे। अच्छा, जो डोनेटिंग ग्रुप होंगे प्लस एम वाले सर, प्लस आई वाले, वो क्या करेंगे? वो इसी का रिएक्शन कम कर देंगे। तो आपको सारा गेम इसके ऊपर आता है, जो इसके रिएक्शन वाले क्वेश्चंस आते हैं कि किसका रिएक्शन फास्ट होगा, जो कि माइनस एम माइनस आई वाले ग्रुप्स का फास्ट होगा, और जो प्लस एम प्लस आई वाले ग्रुप्स होते हैं वो रिएक्शन स्लो कर देंगे। तो यही बात यहाँ पे मैंने लिखी हुई है, that is जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा वो positive charge of carbonyl carbon पे डिपेंड करता है। कौन इंक्रीज करेगा? Minus M minus I increase करेगा, प्लस एम प्लस आई इसको डिक्रीज करेगा। जैसे यहाँ पे एक क्वेश्चन ही ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। हमारे पास ये चार कंपाउंड्स हैं, ये आपका एसिड क्लोराइड है, ठीक है, this is the acid chloride group. ये आपका कौन सा ग्रुप आ रहा है? ये आपका एनहाइड्राइड आ गया, ठीक है। इसमें कंपैरिजन कर लेते हैं किसका ज्यादा होगा किसका कम होगा। ये आपका एस्टर आ गया और ये आपका अमाइड आ गया। क्वेश्चन आ गया कि इन चारों में आपको कंपेयर करना है किसका रिएक्शन ज्यादा है किसका रिएक्शन कम है। आप बस क्या देखो, ये तो कॉमन पार्ट है, ये सब जगह कॉमन है, कॉमन पार्ट को हटा दो। उसके अलावा देखो कौन से ग्रुप क्या कर रहे हैं। भाई मुझे लगता है ये क्या कर रहा है, ये आपका प्लस एम ग्रुप है और नाइट्रोजन का प्लस एम बहुत स्ट्रांग होता है, तो ये प्लस एम स्ट्रांग है इसका। अच्छा ये क्या है, ये आपका ऑक्सीजन है, ये क्या कर रहा है, ये भी प्लस एम करता है लेकिन इसके कंपैरिजन में थोड़ा सा वीक है, ठीक है, रिलेटिव वीक है। अच्छा ये क्या कर रहा है, यहाँ पे ऑक्सीजन क्या कर रहा है, ये प्लस एम कर रहा है, लेकिन यही प्लस एम इधर भी शेयर हो रहा है, तो इधर आ रहा है आपका प्लस एम, लेकिन ये कौन सा हो रहा है, ये शेयर हो रहा है। और इधर क्या है, इधर क्लोरीन है जिसका नेट इफेक्ट क्या होता है, माइनस आई, तो ये तो आपका माइनस आई मतलब ये इलेक्ट्रॉन्स खींच रहा है कार्बन से, तो मुझे लगता है ये कार्बन से इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज बढ़ाएगा, तो इसका रिएक्शन सबसे फास्ट। फिर ये plus M shared, plus M shared plus M से वीक होता है, तो ये इसका भी वीक हो गया। प्लस एम तो इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा इसको दे देगा तो ये काम खराब करेगा, और इसका प्लस एम जबरदस्त है, ये तो और खराब करेगा। तो अगर मेरे को कंपैरिजन करने को आता है इन चारों में, तो हम बोलेंगे एसिड क्लोराइड सबसे बढ़िया रिएक्शन दिखाता है, फिर एनहाइड्राइड, फिर एस्टर, फिर अमाइड। एक तो ये टाइप का क्वेश्चन आ गया कि इनके डेरिवेटिव्स में कंपैरिजन करने को आ जाता है। दूसरा जो इस पे क्वेश्चन आएगा, ठीक है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। एक इस तरह का क्वेश्चन आ गया, ठीक है, मान लो ये क्वेश्चन आ गया कि भाई आपको कंपेयर करना है एस एन ए की तरफ रिएक्शन, तो आपको वही देख ग्रुप सब कॉमन है, ये कैसा आ रहा है सर, ये मेरा माइनस एम ग्रुप आ रहा है, ये कैसा आ रहा है सर, ये आपका प्लस एच या प्लस आई ग्रुप आ रहा है, और ये कैसा आ रहा है, ये हमारा प्लस एम ग्रुप आ रहा है, ये वाला। तो आपको पता है माइनस वाले रिएक्शन बढ़ाते हैं, प्लस वाले रिएक्शन घटाते हैं, तो ये तो रिएक्शन बहुत तेज करेगा, ये प्लस आई और प्लस एम में ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स वो देगा प्लस एम, तो ये आपका रेट ऑफ रिएक्शन का ऑर्डर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चंस अब I think तुम लोग डायरेक्टली कर सकते हो। वही चीज यहाँ लिखी भी हुई है, that is the reaction is an addition एडिशन एलिमिनेशन, इसलिए इसको हम लोग एस एन आई रिएक्शन बोलते हैं। Percentage of product depends upon the relative leaving group ability of the group G, ठीक है, वो हमने देख लिया कि आपको क्या करना है, आपको ग्रुप जी की स्टेबिलिटी देखनी है। चलो फिर अब बात करते हैं एमओपीज की, ठीक है। तो let's start with method of preparation. First आ गया oxidation of aldehyde and alcohols and aldehydes. ये वाला रिएक्शन हमने ऑलरेडी पिछले चैप्टर में, ये तीसरी बार पढ़ा रहा हूं आपको मैं, अल्कोहल्स में भी कर लिया हमने, एल्डिहाइड्स में भी कर लिया, यहाँ तीसरी बार देख रहे हो, ठीक है। अब तो बिल्कुल ही वहां पे देख लो, ये है क्या, आपके पास अल्कोहल है, अल्कोहल अगर आपके पास वन डिग्री अल्कोहल आपके पास है, इसको कोई स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट दोगे, सीधा सीधा आपको carboxylic acid मिलेगा, ठीक है, ये पूरा ग्रुप कार्बोक्सिलिक में कन्वर्ट हो जाता है। सिमिलरली अगर मेरे पास एल्डिहाइड है तो एल्डिहाइड के अंदर स्ट्रॉन्ग अगर आप ऑक्सीडाइजिंग एजेंट दोगे तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये भी आपका carboxylic acid के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब आपको स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट देने हैं। सर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन से होते हैं, वो बड़ी सीधी सी गल है जो आपके हमने चार बार बता दिए कि एमएनओ4 एसिडिफाइड, डाइक्रोमेट एसिडिफाइड हो गया, या फिर आपका जोन्स रिएजेंट हो गया, C R O three plus कोई आपका वाटर या सल्फ्यूरिक एसिड, और आपका कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड, इनमें से कुछ भी है, ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स होते हैं। ये लिस्ट तीसरी बार रिपीट करी जा रही है, तो ध्यान से इसको मन में बसा लो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन कर लेते हैं एक दो। जैसे मान लो ये है मेरे पास, कहता है के एम एन ओ फोर एसिडिफाई करा, तो ये क्या है, ये वन डिग्री अल्कोहल है, इसको सी ओ एच में कन्वर्ट कर दोगे, ये मेरा एल्डिहाइड है, इसको सी ओ एच में कन्वर्ट कर दोगे, तो प्रोडक्ट क्या बनेगा इस केस में, इस केस में प्रोडक्ट बनेगा भाई मेरा ये, तो सी ओ एच आ गया इधर, और इधर भी क्या आ जाएगा C O O H. I think clear हो गया ये वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Next is from oxidation of ketones. यार एल्डिहाइड कीटोन्स के अंदर मैंने आपको एक चीज बोली थी कि जो आपके कीटोन्स होते हैं जनरली ये ऑक्सीडाइज नहीं हो पाते, बिल्कुल नहीं हो पाते, इनको ऑक्सीडाइज करना बहुत मुश्किल है। लेकिन अगर दे ही दिया कि आपको करना है, मतलब आपको इसको ऑक्सीडाइज करना ही करना पड़ेगा, तो वेरी स्ट्रॉन्ग हीटिंग, मतलब ये ना बहुत स्ट्रॉन्ग हीटिंग पे चलता है। एक तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी स्ट्रॉन्ग चाहिए, ऊपर से आपको हीटिंग भी बहुत स्ट्रॉन्ग चाहिए, दोनों चीजें जबरदस्त होंगी तो उस केस में जबरदस्ती कीटोन को ऑक्सीडाइज किया जा सकता है। कैसे करना है, तरीका सुन लो। तरीका यह है कि आप ना देखो कि आपका ये जो पूरा कीटोन है, इसको आप कार्बोनिल के ना आगे पीछे से डिवाइड कर लो। मतलब एक बार आप इसको यहां से तोड़ो, एक बार मैंने यहां से तोड़ा, ठीक है, तो एक पॉसिबिलिटी मेरे पास ये आ रही है। देखना जहां से भी तोड़ोगे ना, तोड़ना कैसे है, ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस करके तोड़ना है। तो यहां से तोड़ा तो एक एंड दो, एक एंड दो, दो कार्बन का एसिड बन जाएगा। एक तो ये ऑप्शन हो गया, ठीक है, प्लस एक एंड दो, दो कार्बन का एसिड बन गया, ठीक है। ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस की तरह तोड़ना है, दिमाग में रखना। एक तो ये पॉसिबिलिटी थी, ठीक है। अच्छा और क्या ऑप्शन है? एक ऑप्शन ये है कि आप इसको यहाँ से तोड़ सकते थे, यस। तो इसमें क्या है, एक कार्बन का यहाँ से और एक दो तीन, तीन कार्बन का यहाँ से। तो अगर मैं इस तरह से तोड़ूं तो एक कार्बन का तो मेरा ये बन जाएगा एसिड, और एक दो तीन, तीन कार्बन का मेरा एसिड ये बन जाएगा, तो सी ओ ओ एच ये बन गया। तो इस तरह से भी तोड़ा जा सकता है। तो ये, और ये पता वैसे तो हम लोग जानते हैं आगे सी ओ टू और वाटर में टूट जाता है, पर चलो इससे हमें लेना देना नहीं है। पॉइंट बीइंग, आप इसको दो तरह से तोड़ सकते हो, मतलब जब भी आपके पास कीटोन आता है आपको दो तरह से तोड़ना है। अब एक रूल है जिसको बोलते हैं पॉपॉफ्स रूल। वो ये बोलता है कि जो आपने एसिड को ब्रेक करा, तो कीटोन को ब्रेक करा, उसके अंदर जो कार्बोनिल कार्बन है वो किसके साथ जाएगा, वो उसके साथ जाएगा जहाँ पे आपका क्या था, जहाँ पे आपका एल्काइल चेन छोटी है। देखो जरा यहाँ पे कीटोन, जो पहले हरे वाले की बात करते हैं, हरे वाले में दो की चेन में जा रहा था, ये देखो हरे वाले में ये गया कार्बोनिल, तो यहाँ पे जा रहा कार्बोनिल, तो दो कार्बन की चेन में जा रहा है, ठीक है। और जब मैंने पिंक वाले में बात करी, पिंक वाले में तोड़ा तो पिंक वाले में तीन की चेन में जा रहा है। ये देखो पिंक वाले में जब तोड़ा था तो ये तीन कार्बन की चेन में जा रहा है। तो कितने, यहाँ पे दो कार्बन की चेन, यहाँ पे तीन कार्बन की चेन, कौन सी छोटी है, दो कार्बन वाली चेन। तो आप पिंक वाले की तरह नहीं तोड़ोगे, आप इसको हरे वाले की तरह तोड़ोगे। ये होता है जी आपका पॉपॉफ्स रूल कि अल, जो कार्बोनिल कार्बन है वो छोटे अल्काइल चेन के साथ निकलेगा, ठीक है। तो ये आपको इस तरह से आप इसे कर सकते हो, लिखा हुआ है that is if ketone is oxidise carbonyl carbon stays with the smaller alkyl group, ठीक है। इसको बोला जाता है पॉपॉफ्स रूल। तो this is your Popoff's rule, ठीक है। इस तरह से आप इसे कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, next is from alkyl benzene. अगर आपको अल्काइल बेंजीन से इसे बनाना है तो ध्यान रखो आपके पास एटलीस्ट एक अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए। अगर एक भी आपके पास अल्फा हाइड्रोजन है तो बड़ा आसान गेम है। एक मतलब अल्फा हाइड्रोजन या बेंजाइलिक हाइड्रोजन बोल सकते हो, बेंजीन का रिस्पेक्ट में अल्फा हाइड्रोजन। आप सीधा सीधा इस केस में क्या कर सकते हो, आपके पास के एम एन ओ फोर होना चाहिए। पहले तो देखो बेसिक कंडीशंस में है तो आपका स्टार्टिंग में तो बनता है ये। अगर हम लोग एक काम करते हैं, उसको ऐसे तोड़ देता हूँ, ये बनता है पहले सॉल्ट, ठीक है। उसके बाद जब आप एसिडिफाई करते हो तब बन जाता है आपका carboxylic acid. तो ये आपको क्या मिल गया, carboxylic acid मिल गया। तो पॉइंट ये है कि आपका जब के एम एन ओ फोर आप देते हो, ये भी अगेन थोड़ा सा एक अल्फा हाइड्रोजन ढूंढता है, एक भी अल्फा हाइड्रोजन है तो पूरी चेन ऑक्सीडाइज हो जाती है, ऊपर वाला जो भी मामला है वो सारे का सारा कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, carboxylic acid में। ये आपको दिमाग में रखना, अल्फा हाइड्रोजन ढूंढना है। अल्फा हाइड्रोजन नहीं है तो नॉर्मल केसेस में रिएक्शन नहीं होएगा, ठीक है। जैसे अगर मैं बात करूं, ये क्वेश्चन है मान लो हमारे पास, तो एक मेरे पास कितने यहाँ पे तीन तीन है, कोई दिक्कत नहीं है। इस पूरे की जगह पे क्या आ जाएगा, इस पूरे की जगह पे आपका carboxylic acid ग्रुप आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ये देखो इधर अल्फा हाइड्रोजन है, हाँ भाई बिल्कुल है। इधर अल्फा हाइड्रोजन है, हाँ भाई बिल्कुल है। आपको बाकी चेन कैसी मतलब नहीं है, एक भी दिख गया उसकी जगह पे क्या लगाना है, उसकी जगह पे COH ग्रुप लगाना है। नीचे भी क्या आ जाएगा, COH ग्रुप आ जाएगा, ठीक है। ये क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन है, बिल्कुल है। यहाँ अल्फा हाइड्रोजन है, बिल्कुल है। तोड़ दो फिर इसको, क्या बन जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे COH ग्रुप आ जाएगा, यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, COH ग्रुप आ जाएगा। आई थिंक ये क्लियर हो रहे हैं आप लोगों को, ठीक है। अच्छा इसमें क्या है, इसमें अल्फा हाइड्रोजन है, यहाँ पे there is no alpha hydrogen, तो यहाँ पे नॉर्मल कंडीशन पे कोई भी रिएक्शन नहीं होगा क्योंकि अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। अब कुछ बुक्स में ना ड्रास्टिक कंडीशंस में प्रोडक्ट बना देते हैं, मैं वो लिख देता हूं अगर आप चाहते हो, बट अदरवाइज नॉर्मल कंडीशन में अगर रिएक्शन आता है तो आप इसका प्रोडक्ट नहीं लिखोगे। ड्रास्टिक कंडीशंस में यार ये ना बेंजीन रिंग ही ऑक्सीडाइज हो जाती है और ये आपको प्रोडक्ट दे देता है, बट जनरली ये ड्रास्टिक कंडीशन वाला कॉन्सेप्ट हमसे पूछता नहीं है, वो मेंशन करेगा अगर वो जबरदस्ती पूछेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इज हाइड्रोलाइसिस से भी आप लोग देखो, चारों देख रखे मैंने इसके डेरिवेटिव्स, तो चारों डेरिवेटिव से प्लस आपके साइनाइड से आप इसे बना सकते हो। हाइड्रोलाइसिस मतलब वाटर के साथ रिएक्शन कैसे होएगा, देखो सबसे पहले अपन आते हैं हाइड्रोलाइसिस ऑफ साइनाइड। साइनाइड को दो तरह से हाइड्रोलाइज किया जा सकता है, एक होती है कंप्लीट, एक होती है पार्शियल। कंप्लीट में क्या करना है आपको, आपको इसको ना इस तरह से तोड़ना है। यहाँ पे आ गया OH, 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 H, OH, H, मतलब वही पानी को दो हिस्सों में तोड़ा, H और OH में। ये क्या करेगा, कार्बन के साथ तीन OH आ रहे हैं, तो कार्बन के साथ आपने तीन OH लगा दिए, यस। और इधर क्या आ जाएगा, इधर साथ में आपका N के साथ तीन H, तो ये अमोनिया आ गया, ठीक है। फिर क्या हुआ, फिर अब ये तो अनस्टेबल होते हैं, तो यहां से आपका वाटर क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा, है ना। तो वाटर हमारा यहां से रिलीज हो जाएगा, तो वाटर को अगर आप हटा देते हो तो प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, प्रोडक्ट आपका carboxylic acid बन जाएगा। तो आप एक देखोगे कि जब भी अपन को कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करनी है तो कंप्लीट में आप क्या करेंगे, कंप्लीट हाइड्रोलिसिस ऐसे लिखा नहीं होता, सीधा लिख देगा कि आपके पास क्या है, आपके पास वाटर है, ऐसे वाटर लिख देगा सीधा, तो उसका मतलब होता है कंप्लीट अज्यूम करनी है। तो कंप्लीट में क्या हो जाएगा, सीधा सीधा साइनाइड से, मतलब नाइट्राइल ये ग्रुप आपका साइनाइड ग्रुप को आप कन्वर्ट कर सकते हो carboxylic acid ग्रुप में, अगर आपके पास आती है ये वाली, मतलब कुछ नहीं दे रखा तो, या कंप्लीट लिख देगा, बहुत बढ़िया। लेकिन पार्शियल हाइड्रोलिसिस उसको मेंशन करना पड़ता है, पार्शियल वो मेंशन करेगा। इसका क्या कॉन्सेप्ट है, इसमें भाई एक पानी देना आपको, ठीक है। ये आपके पास है, इसको आपने एक पानी में तोड़ना है, यहाँ पे OH आ गया, यहाँ पे आपका H आ गया, क्या मिलेगा मुझे देखो जरा, यहाँ पे आप देखोगे RC, इधर लग गया OH, इधर क्या आ गया डबल बॉन्ड N और साथ में आ गया H, और ये क्या करेगा, डबल बॉन्ड के साथ OH, यहाँ पे होगी टॉटोमेरिज्म, ये टॉटोमराइज करता है तो यहाँ पे आपकी टॉटोमेरिज्म होती है और टॉटोमेरिज्म होके आपको मिलता है भैया जी अमाइड, ठीक है। तो ये आ गया आपका अमाइड। तो ध्यान रखना है जब आपको अमाइड बनाना है तो पार्शियल हाइड्रोलिसिस होती है, अगर आपको carboxylic acid बनाना है तो कंप्लीट हाइड्रोलिसिस होती है। तो ये हो गया जी ਤੁਹਾਡਾ हाइड्रोलिसिस ऑफ साइनाइड। आगे आते हैं हाइड्रोलिसिस ऑफ एसिड क्लोराइड। बहुत आसान है, एक पानी ले लो बस, इसको तोड़ो, यहाँ पे OH यहाँ पे H, प्रोडक्ट बन गया, क्या हो जाएगा RCOH और साथ में क्या आ जाएगा, साथ में आ जाएगा HCl। अगर आपको हाइड्रोलिसिस करनी है एसिड क्लोराइड की, H प्लस और OH में हमने तोड़ दिया। सिमिलरली एनहाइड्राइड क्या हो जाएगा, यहाँ पे वही वाली बात, आप यहां से तोड़ो, यहाँ पे OH यहाँ पे H, क्या मिलेगा देखना भाई, R C double bond O OH, इधर बन गया एसिड प्लस इसका क्या बन जाएगा, इसका अलग से आई थिंक आपका यहां से एसिड आ जाएगा, ठीक है। तो एक यहां से बन गया एसिड, एक यहां से बन गया, तो एनहाइड्राइड की हाइड्रोलिसिस करोगे तो दो carboxylic acid ग्रुप्स आपको मिलेंगे। अगला आता है अमाइड, फिर से वही चीज करनी है, यहाँ पे OH यहाँ पे H, क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपको RCOH मिल गया प्लस NH2 के साथ H, तो क्या दे देगा वो आपको अमोनिया दे देगा। I hope this is clear. तो ये तो तीन आसान थे। मेजर केस आता है हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर पे, और यहां से कॉन्सेप्ट इंटरेस्टिंग है। एस्टर में क्या है, आपको करना वही है अभी भी। अगर ये दो तरह से हो सकता है, ये आपके एसिडिक मीडियम है, this is the acidic medium, ठीक है, और ये आपका बेसिक मीडियम हो गया, ठीक है। दोनों के अंदर ये रिएक्शन हो सकता है। एसिडिक में तोड़ते हैं, आपको यहां से तोड़ना है, OH यहां H यहां, तो प्रोडक्ट क्या मिल जाएगा, प्रोडक्ट मिल जाएगा RCO, ये आ गया OH plus R prime OH, और ये आपका कौन सा वाला हो गया, 18 वाला। ये मेंशन कर रहा हूं ताकि तुम्हें मैकेनिज्म के बिना ही आंसर याद हो। यहां पे यही हरकत अगर बेसिक मीडियम में करते हो तो प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, RCO। अब यहां पे एसिड नहीं है क्योंकि बेसिक मीडियम है, तो बेसिक मीडियम में एसिड नहीं बनता, हमेशा उसका सॉल्ट बनता है, प्लस आपका क्या आ गया आर प्राइम OH। तो सर इसमें अलग क्या चीज बताइए, अलग क्या हुआ, अलग होता है अगर ये जो आर ग्रुप है इसके थोड़े से नखरे हैं, अगर ये आर ग्रुप अलग अलग हो जाए तो देयर इज सम प्रॉब्लम, उस केस में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है। तो इन आर ग्रुप्स के ऊपर कुछ पंगे हैं, सॉरी ये आर ग्रुप नहीं, ये आर ग्रुप, इसके ऊपर कुछ पंगे हैं। क्या पंगे हैं वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले एसिडिक मीडियम में अगर आर प्राइम ग्रुप आपका 3 डिग्री है, अगर एसिडिक मीडियम में आर प्राइम ग्रुप 3 डिग्री है तो आपका यहां से ना तोड़ के यहां से टूटता है। बेसिकली क्या करना पड़ेगा, अब यहां पे आपका H इधर आएगा और OH आपका इधर आएगा, और देखो जरा क्या बन रहा है, ऑक्सीजन 18 यहां से ब्रेक हो रहा है और आर प्राइम OH आ रहा है। तो जो पहले अपन यहां से ब्रेक कर रहे थे अब वो यहां से ब्रेक हो रही है। तो ये इंपॉर्टेंट है, एसिडिक मीडियम में आपका आर प्राइम ग्रुप से असर पड़ता है, ठीक है। सेम हरकत बेसिक मीडियम में भी है। उसमें भी अगर ये आर प्राइम ग्रुप थ्री डिग्री हुआ या फिर मिथाइल हुआ, इसमें मिथाइल का भी ऑप्शन है, तो भी आपको यहीं से ब्रेक करना है। कैसे ब्रेक करना है, यहाँ पे एच लगाएंगे, इधर OH लगाएंगे, तो वो देख लो जरा, इधर OH उधर H, ठीक है। वो बेसिक मीडियम है तो मैंने उसके बाद ऑब्वियसली सेकंड स्टेप पे हाइड्रोलिसिस कर दी है, तभी वो ऐसे है। नहीं तो एक काम करते हैं, अगर आपको हाइड्रोलिसिस नहीं भी करनी तो ये क्या रहेगा, चलो ऐसा कर लेते, कर ही लेते हैं हाइड्रोलाइसिस, ठीक है। हाइड्रोलिसिस मैंने नेक्स्ट स्टेप में कर दी, ठीक है। पहले स्टेप में बेसिक मीडियम में था क्योंकि H आपको जनरेट करना है। तो पॉइंट ये है कि एसिडिक मीडियम में आपको थ्री डिग्री हुआ तो अलग तरीका, और इसमें थ्री डिग्री और मिथाइल पे कुछ क्वेश्चन से समझते हैं। जैसे ये मान लो क्वेश्चन है, ये क्या है, ये मिथाइल है, ठीक है। मिथाइल कहां पंगा करता है, बेसिक मीडियम में, एसिडिक में कोई दिक्कत नहीं है, तो एसिडिक में तो हम यहां से तोड़ सकते हैं। तो यहां पे प्रोडक्ट क्या आ जाएगा, C H three C O, ये आ गया ओ एच प्लस यहां पे आ गया सी एच थ्री ओ अठारह एच। तो ये आ गया भैया मेरा एसिडिक मीडियम में। बेसिक मीडियम में ये मिथाइल है, बेसिक में दिक्कत आती है तो ये यहां से तोड़ना पड़ेगा। तो यहां पे प्रोडक्ट आएगा C H three C double bond O O अठारह H plus C H three O H, ठीक है। तो ये आ गया आपका प्रोडक्ट इस केस में। अच्छा, इसमें क्या होएगा, अब अगर आप चाहते हो, क्योंकि आपने एसिडिफाई नहीं करना है तो आप इसको O minus भी दिखा सकते हो, ये आपकी मर्जी है, लेकिन मैं एसिडिफाई कर देता हूं, ठीक है। अगला इसमें क्या होएगा, ये आपका क्या है, ये आप, आपकी अब की बार ये मुझे लग रहा है टू डिग्री का है, टू डिग्री में कोई इशू नहीं है, दोनों में बराबर, तो दोनों में आप यहां से तोड़ोगे तो प्रोडक्ट क्या आ जाएगा, C H three C O, ये आ गया ओ एच प्लस इधर आ जाएगा इस तरह से अठारह, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे आ जाएगा C H three C O, मैंने एसिडिफाई कर दिया, ठीक है। सेकंड स्टेप में मैं इसको एसिडिफाई कर रहा हूँ दोनों जगह पे, इधर भी ऐसे मेंशन कर देते हैं, सेकंड पे आपने एसिडिफाई कर दिया, ठीक है। और ऐसे ही यहाँ पे भी मैं एसिडिफाई कर दूंगा, तो ये आ गया प्लस सेम प्रोडक्ट, इधर भी कोई दिक्कत नहीं है। पंगा कहाँ आता है, ये थ्री डिग्री है, थ्री डिग्री में दोनों ही केस में यहां से ब्रेक करता है, तो प्रोडक्ट आएगा C H three C double bond O O अठारह एच प्लस ये आ गया, ये आ गया नॉर्मल। ऐसे ही यहाँ पे मैंने एसिडिफाई कर दिया तो C H three C O O अठारह यहाँ पे अठारह प्लस ये क्या हो जाएगा, अल्कोहल आ जाएगा, तो सेम प्रोडक्ट आएगा थ्री डिग्री में। तो ये ध्यान रखना है कि आपका गेम जो है वो बेसिक मीडियम में और एसिडिक मीडियम में थ्री डिग्री में परेशान करता है और बेसिक में मिथाइल पे परेशान करता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका। आगे बढ़ते हैं, next is Grignard reagent. Grignard reagent कैसे करता है भाई, इसको ऐसे सोचा करो आर माइनस और इसको सोचा करो पूरा एमजीएक्स के ऊपर प्लस, ठीक है। ये CO2 के साथ रिएक्शन कर रहा है। मैं काम करता हूँ स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूँ। तो पहले क्या होएगा, पहले आपके पास आर माइनस है, ठीक है, और ये एमजीएक्स है। मैकेनिज्म दिखा देता हूँ पूरा क्योंकि इसके मैकेनिज्म के ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है। ये पहले जाएगा CO2 के ऊपर, ठीक है, CO2 के साथ रिएक्शन होगा इसका।
कैसे करेगा, ये जाएगा कार्बन पे, ये मान लो ब्रेक कर दिया तो ये मिलेगा आपको प्रोडक्ट are, ये आ गया C double bond O O minus. जहां पे भी माइनस है उसके साथ आपका एम जी एक्स पॉजिटिव दिखता है, ये आ गया एम जी एक्स पॉजिटिव। फिर क्या होएगा, नेक्स्ट स्टेप पे इसको एसिडिफाई कर दिया। एसिडिफाई करने का मतलब इस पूरे पार्ट को आप हटा देते हो तो यहाँ पे आ जाएगा आर सी ओ एच। तो बेसिकली अगर आर एम जी एक्स के अंदर ये दोनों चीजें दे रखी है तो आपको क्या मिल जाता है, आर सी ओ ओ एच मिल जाता है शॉर्ट में। ये आपको याद रखना है इनडायरेक्ट, और ये मैकेनिज्म भी मैंने बता दिया, मैकेनिज्म पे ध्यान रखना, क्वेश्चन एक दो बार इसके ऊपर पूछा जा चुका है, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन कर लेते हैं। जैसे ये मान लो ये, अच्छा एक चीज और इस मैकेनिज्म में ना, चलो अब थोड़ी देर में बताता हूँ वो चीज। आ, ये हो गया आपके पास फिनाइल के अंदर जैसे है, तो इस पूरे को हटा के क्या कर दूंगा, ये फिनाइल माइनस ये C O two H C O H करता है, तो P H C O O H, ये हो गया हमारे पास। ऐसे ही इस पूरे को हटा दो, कितने हैं, एक दो तीन, तीन के अंदर carboxylic acid, तो ये क्या बन जाएगा, ये आपको carboxylic acid कंपाउंड मिल जाएगा, ठीक है। तो ये M G R B R को हटा के आपको बस सी ओ एच ग्रुप लगाना होता है, ठीक है। चलो ये हो गया हमारे पास। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट मेथड ऑफ प्रिपरेशन। अब ये वो मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन है जो मैं फिर से नहीं करवा रहा, चार मैंने करा दिए डिटेल में क्योंकि कुछ कुछ नए थे, बाकी हम ऑलरेडी एल्डिहाइड कीटोन्स में करके आ चुके हैं, इसको आप वहां से भी रिवाइज कर लो। कैनिजारो वहां पढ़ा है, हेलोफॉर्म वहां पढ़ा है, पर आयोडेट आपने अल्कोहल ईथर्स में पढ़ा है, राइमर टाइमर अल्कोहल्स में पढ़ा है, कॉल्बे अल्कोहल्स में पढ़ा है, ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस मैंने दोनों में करवाया है, टॉलन, फेलिंग और बेनेडिक्ट एल्डिहाइड्स में पढ़ाया है। इनको एक बार वहां से गो थ्रू कर लेना, ये सारे भी carboxylic acid बना सकते हैं, इनको फिर से हम लोग नहीं करेंगे, ठीक है। चलो फिर अब बात करते हैं आपके केमिकल प्रॉपर्टीज की। तो ये हमारे एमओपीज हो गए, मेथड्स कैसे बनाने हैं, इनको कैसे जनरेट करना है। केमिकल प्रॉपर्टीज मैंने बताया दो तरह के हम लोग देखेंगे। पहले हम लोग इसके एसिड वाले रिएक्शंस देख लेते हैं, फिर दूसरे रिएक्शंस देखेंगे। एसिड में क्या हरकत है, देखो यार आपके पास ये है carboxylic acid. बड़ी सीधी सी बात है कि अगर इसको एसिड की तरह बिहेव करना है तो H plus निकालेगा तो ये मिलेगा आपको आर सी ओ माइनस और साथ में H plus आपका जनरेट हो गया, ठीक है। अब ये जो होता है इसको बोलते हैं conjugate base. This is your conjugate base. जितना ये ज्यादा स्टेबल होएगा उतना ही ये रिएक्शन ज्यादा होगा, ठीक है, उतना ही एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा है। तो अगर मैं तुम्हें बोलूं यहां पे जो एसिडिक स्ट्रेंथ आ रही है किसके ऊपर डिपेंड करेगी, it is proportional to stability of conjugate base. I think ये बात बोल सकता हूं मैं, स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेट बेस। जितना कॉन्जुगेट बेस ज्यादा स्टेबल है उतना ही ये रिएक्शन क्या होएगा, बढ़िया होएगा। कॉन्जुगेट बेस स्टेबल है उतना रिएक्शन साडा वधिया। तो आप और ये स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेट बेस कैसे बढ़िया होगी भाई, एक नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज को कौन स्टेबल करता है, जहां जो नेगेटिव चार्ज हटाते हैं माइनस एम माइनस आई करते हैं, तो I think it will be stable by minus M minus I group, yes. And unstable कौन करेगा, उल्टे वाले, तो प्लस एम और प्लस आई ग्रुप अगर आते हैं तो वो क्या करेंगे, वो इसको बर्बाद करेंगे, ठीक है। तो आपको यही देखना कि एसिडिक ग्रुप के साथ ये ग्रुप के साथ क्या क्या लगा हुआ है। कई बार क्वेश्चन पीएच के टर्म्स में आ जाता है, वो भी चीज मैं बता देता हूं। जितना आपका एसिडिक स्ट्रेंथ जो होती है इट इज प्रोपोर्शनल टू या तो के वैल्यू आती है या फिर आपकी आती है H प्लस कॉन्सेंट्रेशन। जितना H प्लस ज्यादा होगा उतना एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, जितना K ज्यादा होगा उतनी एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। दूसरा, acidic strength is inversely proportional to pK as well as it is inversely proportional to pH। किसी की अगर एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा है तो उसका पीके वैल्यू कम होती है, उसका पीएच वैल्यू भी कम होती है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। कभी कभी ज्यादातर केसेस में तो एसिडिक स्ट्रेंथ का डायरेक्ट पूछता है, पर कभी कभी इनके टर्म्स भी पूछ लेता है। करना कुछ नहीं है, एसिडिक स्ट्रेंथ निकाल के उसको बस उल्टा कर देना लास्ट में, ठीक है। चलो क्वेश्चंस करते हैं इसके ऊपर बेस्ड। तो ये आ गया क्वेश्चन, जैसे यहाँ पे आ रहा है एसिडिक स्ट्रेंथ कंपेयर करनी है, तो क्या करेंगे, इसके अंदर मुझे क्या लिख रहा है, मुझे लग रहा है यहाँ पे आपके पास क्या है, ये आपका कॉमन ग्रुप है सब जगह, कॉमन ग्रुप कॉमन ग्रुप। तो यहाँ पे एक दो, दो कार्बन के डिस्टेंस पे एक ग्रुप आ रहा है, यहाँ पे एक दो, दो कार्बन डिस्टेंस पे यहाँ पे वन ग्रुप आ रहा है, यहाँ पे दो ग्रुप आ रहे हैं, और यहाँ पे एक दो तीन, तीन कार्बन के डिस्टेंस पे एक ग्रुप आ रहा है। कुछ मुझे डीएनपी रूल याद होगा, अगर आप लोगों ने जीओसी पढ़ी है तो आपको डीएनपी रूल पता होगा। पहले डिस्टेंस देखना है, फिर नंबर देखना है, फिर पावर देखनी है। तो डिस्टेंस में इन दोनों का क्या है, सेम डिस्टेंस आ रहा है, इनमें फिर नंबर देखना है। तो ये ज्यादा नंबर पे है, ये आपका, ये कौन सा ग्रुप है, ये तो जानते हो ना सब, माइनस आई ग्रुप है, सब जगह फ्लोरीन है तो सारे माइनस आई हैं, और माइनस आई एसिडिक स्ट्रेंथ हमारी बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि ये सबसे बढ़िया होगा क्योंकि इसके पास डिस्टेंस भी दो है और इसके ऊपर कार्ब ग्रुप भी दो है, तो इसका तो सबसे ज्यादा होएगा। तो बी सबसे ज्यादा, फिर मुझे लग रहा है ए आएगा और फिर मुझे लग रहा है सी आएगा। क्यों? क्योंकि इसका डिस्टेंस भी ज्यादा और नंबर भी कम आ रहा है। तो डीएनपी रूल से मैं ये वाला आंसर कर सकता हूं। अच्छा, और कोई क्वेश्चन? ये देखो जरा, ये कैसा ग्रुप है सर? ये माइनस एम ग्रुप है। इसमें क्या है? इसमें हाइड्रोजन, तो यहाँ हम लोग बोल सकते हैं नो इफेक्ट। और इसमें क्या है? इसमें भाई मेरे पास आ रहा है ये प्लस एम ग्रुप है, तो ये प्लस एम ग्रुप है, तो ये तो एसिडिक स्ट्रेंथ कम करेगा, तो ये कम करेगा, इसमें कुछ नहीं लग रहा और इसमें अपना माइनस एम लग रहा है, तो ये आपका ऑर्डर ऑफ एसिडिक स्ट्रेंथ इस केस में हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, ऑर्थो इफेक्ट, ऑर्थो इफेक्ट क्या है कि अगर मैं बेंजोइक एसिड लेता हूं, ध्यान रखना ये बेंजोइक एसिड है, बेंजोइक एसिड के अंदर अगर मेरे ऑर्थो पोजीशन, ये होती है ऑर्थो, ऑर्थो पोजीशन पे कोई भी ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, कोई भी ग्रुप लगा हुआ है भाई, ये वो नॉर्मल बेंजोइक एसिड से या फिर मेटा वाले से या फिर पैरा वाले से ज्यादा एसिडिक होएगा, बस ये होता है साडा ऑर्थो इफेक्ट। अगर आपके पास बेंजोइक एसिड ग्रुप में ऑर्थो पोजीशन पे कोई सब्स्टिट्यूएंट है, उतना ही ज्यादा वो क्या होएगा, एसिडिक होगा। और जितना ये, ये किसकी वजह से होता है, ये बेसिकली स्टेरिक हिंड्रेंस का कॉन्सेप्ट है। तो जितना ये जी ग्रुप ज्यादा होएगा उतना ऑर्थो इफेक्ट और होएगा, ठीक है। तो ऑर्थो इफेक्ट क्या है कि ऑर्थो पोजीशन में कोई है तो एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ती है, और जितना वो ग्रुप बड़ा होता है उतना ही ज्यादा ऑर्थो इफेक्ट वो क्रिएट करता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका ऑर्थो इफेक्ट लिखा हुआ है, if the ortho position is occupied it increases the acidic strength, ठीक है। अब जैसे मान लो क्वेश्चन है, देखो जरा इसमें क्या है, इसमें मेरे पास सब जगह पे ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो जरा सब जगह ग्रुप लगे हुए हैं, ये थ्री डिग्री है, ये टू डिग्री है, ये वन डिग्री है और ये मिथाइल हो गया। ऑब्वियसली बात है सब जगह ही ऑर्थो इफेक्ट लग रहा है, लेकिन ऑर्थो इफेक्ट में कंडीशन है जितना ज्यादा बड़ा ग्रुप उतना ज्यादा ऑर्थो, तो आंसर क्या हो जाएगा, ये मेरा इस केस में आंसर हो जाएगा, जितना बड़ा ग्रुप उतना ज्यादा ऑर्थो इफेक्ट। पहला क्वेश्चन और करते हैं, जैसे ये क्वेश्चन आ रहा है, इसमें क्या है, इसमें तो आई थिंक दोनों पोजीशन पे यहाँ पे तो कोई ऑर्थो नहीं है, नो ऑर्थो इफेक्ट। यहाँ पे इसका वन ऑर्थो इफेक्ट लग रहा है और यहाँ पे कितना लग रहा है, यहाँ पे मुझे लग रहा है दो ऑर्थो इफेक्ट लग रहे हैं, तो ये सबसे ज्यादा ऑर्थो दिखा रहा है, यहाँ पे एक ऑर्थो और यहाँ पे कोई ऑर्थो नहीं। इस तरह से आप क्या कर सकते हो, क्वेश्चंस ऑर्थो इफेक्ट्स के कर सकते हो, ठीक है। चलो अब आते हैं कुछ कॉमन एसिडिक रिएक्शंस पे। इन पे क्या करना है यार, देखो सोडियम और अगर आप ये देते हो तो ये एक रिडॉक्स रिएक्शन करता है, यहाँ पे आपको प्रोडक्ट मिलता है आर सी ओ माइनस, साथ में सोडियम प्लस आ जाता है, और यहां से जो हाइड्रोजन गैस है वो क्या हो जाती है, लिबरेट हो जाती है। नॉर्मल एसिड बेस रिएक्शंस है, कई बार आपने एस ब्लॉक में करा है, हाइड्रोजन में भी क्या होगा, ये आपका क्या करेगा, एसिड बेस रिएक्शन करेगा। ये देखो ओ माइनस एच प्लस, ये करेगा एच ओ एच, क्या मिल जाएगा, वाटर आपका बाहर निकल जाएगा, पीछे से यही चीज निकल जाएगी आर सी ओ एन ए, ठीक है। अच्छा इसमें क्या है, इसमें वही है, ये एच माइनस है, एच माइनस एच प्लस, तो एच टू बाहर निकल जाएगा, प्लस आपको सेम ही चीज यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। ये आ गया। और क्या है, एन एन एच टू, फिर से वही वाली बात, एन ए प्लस ओ माइनस, ये पूरा इसी तरह से सोच सकते हो, ये इसके साथ जाएगा तो क्या बन जाएगा, R C O N A plus आपका अमोनिया बाहर निकल जाएगा। सिमिलरली इसको देखते हैं, इसको आप एन ए प्लस एंड इसको माइनस मान सकते हो, तो H इधर गया तो ये एच टू सी ओ थ्री निकलेगा, प्लस यहां से ये कंपाउंड आ गया। अब एक चीज सुन लो, ये होता थोड़ा सा unstable, this is guy is little bit unstable, और अगर ये अनस्टेबल है तो ये फर्दर ब्रेक हो जाता है वाटर के अंदर और कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर। कुछ बुक्स में ये लिखा है, कुछ बुक्स में ये लिखा है, तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। अगला क्या है, आर एम जी एक्स। तो आर एम जी एक्स में क्या होता है, देखो यार ये एसिड बेस रिएक्शन करेगा तो ये जो ग्रुप है ना, ये, ये इसका एच खा जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, आर प्राइम एच प्लस जो भी पीछे बच रहा है R C O O minus, और जहां भी ओ माइनस होता है उसके साथ एम जी एक्स क्या हो जाता है, प्लस में लग जाता है, ठीक है। तो ये आपके एसिड बेस रिएक्शंस हो गए। चलो आगे बढ़ते हैं, reaction with PCl3, PCl5, SOCl2। हर जगह पे आपको मिलेगा एसिड क्लोराइड, तो मैं पहले लिख देता हूं R C double bond O C L, ये मिलेगा R C double bond O C L, R C double bond O C L, सब में ये मिलेगा। फर्क कहां आता है, फर्क आता है साइड प्रोडक्ट्स में। साइड प्रोडक्ट्स में यहां पे क्या आएगा, यहां पे आपको मिलेगा SO2 and HCl, ये आपको यहां पे मिलेगा। यहां पे आपको मिलेगा POCl3 प्लस HCl, और इधर आपको मिलेगा H3PO3, H3PO3। अब इसको याद करने का एक तरीका है, मतलब एक शॉर्टकट है जिससे आप ये प्रोडक्ट्स को जल्दी निकाल सकते हो। कैसे निकाले जा सकते हैं, देखो यार PCl5 और SOCl में तो आप इस तरह से लिख सकते हो, SOCl2 को इस तरह से तोड़ा, PCl5 को इस तरह से तोड़ा। यहां से क्या मिलेगा, इधर से देखना RCOCl, तो RCOCl, RCOCl, अच्छा SO2, SO2 and HCl, HCl, ठीक है। PCl5 में कैसे देखोगे, PCl3 तो RCOCl प्लस PCl3 के साथ O, तो POCl3 प्लस HCl, देख लो जरा POCl3 प्लस HCl, इस तरह से तोड़ लिया। और उधर क्या है, उधर आपको तीन तीन रिप्रेजेंट करने हैं, RCOL कर दिया तो यहां से क्या मिल जाएगा, H3PO3, H3PO3 प्लस आपका RCOCl, तो ये आपका प्रोडक्ट तीसरा बन गया, that is RCOCl plus H3PO3। I hope इस तरह से आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। यस, क्लियर है ये वाली चीज। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। Next is anhydride formation. Anhydride formation क्या है, एनहाइड्राइड बेसिकली होता है किससे, वाटर, मतलब वाटर निकाल दिया आपने, हाइड्राइड वाटर, एनहाइड्राइड मतलब वाटर को निकाल के। तो दो carboxylic acid को अगर आप कभी भी साथ में रखते हो, दो carboxylic acid को साथ में रखते हो, तो यहां से क्या हो जाएगा, वाटर आपका निकल जाता है। तो प्रोडक्ट जो आपको मिलेगा वो ये मिलेगा, यहां पे आ रहा है R C O O C double bond O, यहाँ पे आ गया आर प्राइम। तो ये क्या बन गया आपका, ये आपका एनहाइड्राइड बन गया। कौन कौन ला सकता है, कोई भी आपको डिहाइड्रेटिंग एजेंट लाना है, वाटर क्योंकि यहां से रिलीज हो रहा है, वाटर आपका निकल रहा है, तो कौन कौन करता है जो वाटर एब्जॉर्ब कर लेगा, P two O five heat दिया जा सकता है, P O C L three heat दिया जा सकता है, या कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर और हीट दिया जा सकता है। इससे आप एनहाइड्राइड को क्या कर सकते हो, बाहर निकाल सकते हो, मतलब बना सकते हो, ठीक है। अच्छा आगे बात करते हैं एस्टेरिफिकेशन की। एस्टेरिफिकेशन में अगेन आपका क्या होगा, वाटर का रिलीज होगा, तो यहां से वाटर आपका निकल जाएगा, क्या मिल जाएगा यहाँ पे, ये आएगा R C O O अठारह आ गया यहाँ पे और आर प्राइम, ये बन गया आपका एस्टर प्लस आपका वाटर रिलीज हो जाएगा। इस एस्टर की कुछ कुछ बातें, ये एस्टर देता है फ्रूटी स्मेल, इस प्रोसेस को बोला जाता है एस्टेरिफिकेशन। ऑलरेडी एक बार पहले भी इसको हम लोग पढ़ चुके हैं। यह होता है एस्टर बनता है, फ्रूटी स्मेल आती है, चीकू की स्मेल आती है बेसिकली आपको। तो ध्यान रखने वाली चीज है कि आप इसमें मतलब जो इंपॉर्टेंट चीज है वो यह कि वाटर निकलता है और आपका अल्कोहल का जो ऑक्सीजन होता है वो बच जाता है, ठीक है, वो मतलब आपके एस्टर में जनरेटेड रहता है। चलो ये हो गया, आगे बढ़ते हैं रिएक्शन विद अमोनिया। इसमें एसिड बेस्ड रिएक्शन होता है। क्या होगा आपका एसिड बेस्ड रिएक्शन कैसे, तो जब आप अमोनिया के साथ हीट करते हो तो ये आपको देगा R C O O minus, ये आ जाएगा एन एच फोर प्लस, ये आ गया नॉर्मल। अमोनिया के साथ आप इस तरह से एसिड बेस्ड रिएक्शन होता है, बेसिकली वही वाली बात है कि ये जो अमोनिया होता है ये इसके हाइड्रोजन पे अटैक करता है, ठीक है, ये ऐसे बन गया। लेकिन आप फिर इसको हीट करते हो, हीट करने पे आपका यहां से H two O water release हो जाएगा। तो आपने हीट करा तो क्या हो जाएगा आर सी ओ और यहां से एन एच टू, और देखो पीछे से क्या रह रहा है, दो एच यहां से एक ऑक्सीजन यहां से, तो वाटर क्या हो गया आपका बाहर निकल गया। तो क्या मिलेगा आपको, आपको अमाइड मिलेगा अगर आप carboxylic acid को अमोनिया के साथ हीट करते हो। ध्यान रखना हीटिंग होनी चाहिए, अदरवाइज तो आपका नॉर्मल सॉल्ट बनता है। नॉर्मल रिएक्शन करोगे तो सॉल्ट बनेगा, उसको हीट करोगे तो अमाइड मिलेगा। ये होता है रिएक्शन विद अमोनिया, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं इसके ऊपर बेस्ड। पहले है आपको ये, तो आई थिंक इतना तो मैंने बता ही दिया। इससे क्या मिलेगा, तीनों से मुझे COCl, COCl, COCl ये मिल जाएगा तीनों में, बस साइड प्रोडक्ट बदलने हैं। इसमें बन जाता है आपका POCl3 plus HCl, SO में आ जाएगा SO2 plus HCl और इसमें आ जाएगा H3PO3। तो ये आपके साइड प्रोडक्ट्स बन गए। इसमें क्या करेंगे, वाटर को निकाल देंगे, इसमें से वाटर निकल जाएगा तो प्रोडक्ट क्या आ जाएगा, यहां से, यहां से प्रोडक्ट आ जाएगा CO, इधर आ गया O अठारह और इधर आ गया ये प्रोडक्ट, ठीक है। इधर आपका N, ये P2O5 dehydrating agent है, तो ये वाटर निकाल देंगे, वाटर निकाल दो इसमें से, तो प्रोडक्ट क्या आ जाएगा CH3 CH2 C double bond O O, और इधर से क्या आ जाएगा C डबल बॉन्ड O, ये आ गया सी, इसको सुंदर कर देते हैं, C double bond O C H three, ये प्रोडक्ट मेरे पास यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट ये क्वेश्चन है, इसमें क्या हो जाएगा भाई, ये वो याद है स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो यहाँ भी अल्फा हाइड्रोजन है और यहाँ भी अल्फा हाइड्रोजन है, तो ये क्या कर देगा, ए प्रोडक्ट तो मुझे लग रहा है ऐसा मिलेगा मुझे, ठीक है। मेरे पास इस जगह पे भी क्या है, COH ग्रुप है, तो थोड़ा सुंदर लिख देते हैं, C double bond O O H, और इधर भी क्या आ जाएगा C double bond O O H, ये आ गया मेरे पास, इसको बोल दिया हमने ए। इसमें दिया अमोनिया, अमोनिया के साथ हीट करा है, अगर मैं अमोनिया के साथ हीट अमोनिया देता हूं, बस हीट नहीं करा, तो मुझे क्या मिल रहा है, मुझे पता है अमोनिया के साथ ये सॉल्ट बनाएगा, तो ये क्या बना देगा, ये इस तरह से अमोनियम के साथ सॉल्ट बनाएगा, दैट इज दिस सॉल्ट, ठीक है। यहां भी सॉल्ट बन जाएगा और यहां भी आपका सॉल्ट बन जाएगा, ठीक है। ये आ गया हमारे पास।
अब क्या करना है, अब हमने ये बन गया बी, उसके बाद क्या है, उसके बाद हमने हीट करा। जब आप अमोनिया सॉल्ट को हीट करते हो तो आपको अमाइड मिलता है, तो ये क्या मिलेगा मुझे, ये मेरे पास अमाइड आ गया, ठीक है, ये भी अमाइड आ गया और यहाँ भी मेरे पास अमाइड आ गया। ये हो गया आपका प्रोडक्ट सी। अब साथ में लिखा है उसने स्ट्रॉन्ग हीटिंग। अगर आप स्ट्रॉन्ग हीटिंग कर रहे हो तो फर्दर ना ये रिएक्शंस आगे जाके आप पढ़ोगे एक गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस के अंदर, बट यहाँ पे होगा क्या, आपका एक अमोनिया यहाँ से निकल जाता है, तो NH3 निकल जाएगा। तो जैसे आपने अमोनिया को बाहर निकाला तो क्या मिलेगा पीछे, देखना भाई, ये आपके पास आ रहा है इधर से C double bond O N, C double bond O N, और ये साथ में एक H, एक H बच गया यहाँ पे, तो अमोनिया आपका वहाँ से रिलीज हो जाएगा। This is the final product that you are going to get. ये हो गया प्रोडक्ट आपका डी, ठीक है। This is how you can do this. चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इज रिडक्शन रिएक्शंस, मतलब रिड्यूस करना आपको carboxylic acid को कैसे कर सकते हो, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड दोगे तो ये आपका carboxylic acid ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो जाता है, एल्डिहाइड में हो जाता है, तो सॉरी एसिड में, ये अल्कोहल में हो जाता है, one degree alcohol. Similarly B two H six करोगे उसमें भी सेम ही हरकत मिलेगी, ठीक है। N A B H four इसको कर नहीं पाता, एच टू निकल भी इसको नहीं कर पाता। इनफैक्ट ये जो है ना बी टू एच सिक्स, ये बड़ा स्पेसिफिक रिएजेंट है, ठीक है, ये सिर्फ इसी को करता है, मतलब कार्बो एक दो रिएक्शन और भी करता है, बट ये इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएजेंट है। मतलब carboxylic acid को करना है स्पेसिफिकली तो आप इस ग्रुप को यूज कर सकते हो अगर आपको रिड्यूस करना है। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड तो देखो दुनिया जहां की चीजों को रिड्यूस करता है, वो तो हमने इतने दो तीन चैप्टर्स में रिएक्शंस देख ही रहे हैं उसके, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। वही लिखा है, ये दोनों तो रिड्यूस कर नहीं सकते और ये आपका स्पेसिफिक रिएजेंट होता है, ठीक है। करते हैं क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन नहीं है, HVZ reaction. HVZ reaction क्या होता है, हेल वोलार्ड ज़ेलिंस्की रिएक्शन है, नेम रिएक्शन है, बहुत एनसीईआरटी का भी मेंशन्ड है और बहुत सारे क्वेश्चन इससे आए हुए हैं। कैसे करना है इसके अंदर, आपके पास carboxylic acid के अल्फा कार्बन पे एक अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, एसिड हैविंग अल्फा हाइड्रोजन। अगर अल्फा हाइड्रोजन है और आपका जो हेलोजन है वो ध्यान रखना है, वो या तो क्लोरीन या ब्रोमीन में से कुछ होगा। ये दोनों कंडीशंस अगर मीट हो रही हैं तो कुछ नहीं, एक अल्फा हाइड्रोजन को हटा के एक हेलोजन को बस ऐड कर देना। सीधा रिएक्शन याद रखो, ये आ गया आपके पास COOH और यहाँ पे आपने जो भी लगाना है, अगर यहाँ पे क्लोरीन होता क्लोरीन लगाते, ब्रोमीन होता ब्रोमीन लगाते। ये होता है आपका Hell Volhard Zelinsky reaction, HVZ reaction. बस याद रखना है carboxylic acid ग्रुप को कुछ नहीं करना, ठीक है, सीधा सीधा अल्फा हाइड्रोजन की जगह पे आपको एक्स लगा देना है। चलो फिर ये हो गया आपके पास, ठीक है। क्वेश्चन करते हैं इसके ऊपर। जैसे ये ग्रुप है हमारे पास, पहले लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, तो ये क्या करेगा, ये तो रिड्यूस कर देगा भाई इसको, तो ये आपका carboxylic acid का बना देगा अल्कोहल। बी टू एच सिक्स ये भी सेम हरकत करेगा, सेम ही कंपाउंड मिल जाएगा इस केस में, ठीक है। सोडियम बोरोहाइड्राइड कोई रिएक्शन नहीं देता, एंड ये क्लोरीन, ये तो एच वी जेड वाला हो गया, तो आपको देखना है अल्फा हाइड्रोजन है क्या, बिल्कुल अल्फा हाइड्रोजन है, तो अल्फा हाइड्रोजन की जगह पे आपको क्लोरीन लगाने का है। तो प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, प्रोडक्ट मेरा ये बन जाएगा। यहाँ पे मैंने क्लोरीन लगा दिया, ठीक है। तो इस तरह से आपका कंपाउंड हो जाएगा जनरेट। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं कुछ डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शंस पे कि आपको क्या करना है। आपको कार्बन डीकार्बोक्सिलेशन मतलब कहीं ना कहीं कार्बन डाइऑक्साइड हमारा निकल रहा है, तो कैसे करेंगे? तीन चार रिएक्शंस हैं, सोडा लाइम है, Kolbe's electrolysis, Hunsdiecker reaction and dry distillation. इनको एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सोडा लाइम की। इसका मैकेनिज्म थोड़ा देख लो क्योंकि इसके ऊपर दो तीन बार सवाल बने हैं। क्या होता है सोडा लाइम रिएक्शन में? NaOH और CO देते हो, पहले आपका NaOH, ठीक है, क्या करता है? ये करता है एसिड बेस रिएक्शन। इसने H पे अटैक करा तो आपको पहले मिलेगा ये आर सी ओ, ये आ गया O माइनस, और ये वाटर बन जाएगा, वाटर को CO एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। तो प्लस वाटर है, यहाँ पे मैं ऐसे वाटर को हटा देता हूँ क्योंकि वाटर को तो इसने एब्जॉर्ब कर लिया। फिर क्या होएगा, फिर ये आपका नेक्स्ट स्टेप में कार्बन अनायन जनरेट होता है, तो ये क्या बना आपका, दिस इज कार्बन आयन, ये आपका जनरेट होता है। फिर क्या है, शुरू में आपके पास जो भी NaOH होता है ना, ध्यान रखना NaOH के साथ जो भी अगर NaOH है तो यहाँ पे वहीं से वो H पकड़ता है, ठीक है, H पकड़ के वो क्या कर देगा, लास्ट में आपको एल्केन जनरेट कर देगा। ये H कहां से आता है, ये H NaOH से आता है, बस ये NaOH से आएगा, बस इतना याद रखना मैकेनिज्म में, बाकी कुछ नहीं है। CO2 क्या हो गया पूरा, अगर आप देखोगे तो यहाँ से आपका CO2 गायब हो जाए। बेसिकली शॉर्टकट तो यही है कि आपका RH जनरेट हो रहा है कहां से, CO2 निकल के, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो CO2 आपका यहाँ से निकल गया। एक तो ये चीज, दूसरा क्योंकि कार्बनाइन बनता है इसके अंदर, तो जितना ज्यादा कार्बनाइन स्टेबल होगा उतना ये रिएक्शन तेज होगा। लिखा भी है rate of decarboxylation is proportional to stability of carbanion. जितना कार्बनाइन स्टेबल होगा उतना ही जबरदस्त ये रिएक्शन होगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास, जैसे एक दो क्वेश्चन कर लेते हैं, ये है मेरे पास, तो सीधा मैं प्रोडक्ट जनरेट करना सिखा देता हूं। ये जो है ना बीच में से CO2, इसको हटा दो, ठीक है। अब H है तो ये H ही बनाएगा, तो एक दो तीन, तो प्रोडक्ट मेरे पास ये बन जाएगा, ठीक है। अगला इसके अंदर क्या हो जाएगा, फिर से वही वाली बात, आपको CO2 उड़ाने का है, CO2 उड़ाने का है, ये आ गया CO2, तो ये क्या बन जाएगा, ये मेरे पास ये प्रोडक्ट जनरेट हो जाएगा। तो ये H लगाना है, ठीक है, ये H है, ठीक है। कल को अगर इसमें से OD होता, अगर ये D होता या यहाँ पे D होता, तो H की जगह पे आप D लगा देते हैं, बस इतना ध्यान रखना है। NaOH के H जो होता है वो यहाँ पे निकल के आता है, ठीक है। चलो भाई ये हो गया। अब इसी के अंदर ना एक पॉइंट और ऐड कर रहा हूं, अगर ये मेरा डी कार्ब, अब देखो सोडा लाइम जो है वो तो किसी को भी कोई भी carboxylic acid को डीकार्बोक्सिलेट कर सकता है, बट कई बार ना डीकार्बोक्सिलेशन में, decarboxylation not by soda lime, मैं सीधा कर देता हूं, कई बार आप इसको हीट करके भी कर सकते हो। कैसे? अगर मेरा carboxylic acid के अल्फा पोजीशन पे साथ कोई ऐसा ग्रुप लगा हुआ है, या सीओ ग्रुप लगा हो या NO2 ग्रुप लगा हो, या मान लो कोई carboxylic acid ही लगा हो, मतलब क्या है, स्ट्रॉन्ग माइनस एम ग्रुप या स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स, अगर ऐसे ग्रुप लगे हुए हैं तो वो क्या कर सकते हैं भाई? आपने देखा कि यहाँ पे मैकेनिज्म में ये क्या हो रहा था, मैकेनिज्म में आपका कार्बनाइन बन रहा था। अगर आप देखोगे तो जब ये कार्बनाइन बन रहा होगा, जब ये कार्बनाइन बन रहा होगा, ऐसे इस कार्बन पे आएगा ना, कार्बनाइन इस कार्बन पे बनता है, तो जब ये कार्बनाइन बनेगा तो ये क्या कर सकता है, ये जी ग्रुप इस कार्बनाइन को स्टेबल कर सकता है। क्यों? स्टेबल बाय माइनस एम। तो कहीं भी अगर माइनस एम ग्रुप लगे होते हैं तो ये कार्बन ना, मतलब ये इसको डायरेक्ट हीट करके भी आप डीकार्बोक्सिलेट कर सकते हो अगर इसके साथ माइनस एम ग्रुप लगे। इस केस में आपको NaOH और CO देने की जरूरत नहीं है, सिंपल हीटिंग से आपका कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाता है, सिंपल हीटिंग से। तो जैसे एग्जांपल दे देता हूं आपको, मान लो ये ये लिखा ही हुआ है यहाँ पे, जैसे ये क्वेश्चन है, ये देखना जरा, COH है, अल्फा पोजीशन पे एक और COH लगा हुआ है, तो आप क्या कर सकते हो, नॉर्मल हीटिंग में इसमें से CO2 क्या कर देना, उड़ा देना। CO2 आपने उड़ा दिया, क्या बचा पीछे, एक और दो, तो ये आ गया CH3 C double bond O OH, ये आपका प्रोडक्ट बन गया। ठीक है, बाद में देखेंगे इस, ये रिएक्शंस भी होते हैं, मेलोनिक एसिड बोलते हैं इसको, ये बाद में सीधा हीट करने पे आपको क्या करेगा, CH3COH देगा प्लस कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाती है। सिमिलरली ये, ये बीटा कीटो एसिड, देखना जरा, अल्फा, अल्फा पोजीशन पे लगा हुआ है कार्बोनिल, तो ये क्या करेगा, सिंपल हीट करोगे तो CO2 क्या कर देगा, निकल जाएगा, तो प्रोडक्ट क्या मिल जाएगा, ये आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा प्लस आपका CO2। तो बेसिकली ध्यान रखना है, इनमें COH और NaOH देने की जरूरत नहीं है, CO और NaOH देने की जरूरत नहीं है, मतलब सोडा लाइम आपको जरूरत नहीं है, आप सीधा सीधा डीकार्बोक्सिलेट कर सकते हो डायरेक्ट हीटिंग से भी। ठीक है, तो ये हो गया आपका। आगे बढ़ते हैं, next is Kolbe's electrolysis. Kolbe's electrolysis कहीं ना कहीं वुड्स रिएक्शन जैसा होता है। ठीक है, बस ध्यान रखना है इसके अंदर कि आपको रेडिकल कब जनरेट करना है। अगर आपके पास, आपको क्या करना है, इस पूरे झमेले में कोल्बेज इलेक्ट्रोलिसिस में जो भी आपका ये ग्रुप है ना, इसका रेडिकल बनता है, तो यहाँ पे एक रेडिकल बनेगा। ठीक है, यहाँ पे रेडिकल बन गया, इसी को इसके जैसा एक और रेडिकल बना दो, और ये दोनों आपस में क्या करेंगे, ये आपस में कंबाइन करेंगे, तो प्रोडक्ट जो मिलेगा आपको वो ये मिल जाएगा। मतलब ये I think कहीं ना कहीं वुड्स रिएक्शन में भी यही करते थे कि रेडिकल बना के दो, दो रेडिकल्स बना के कंबाइन कर देते थे, तो ये कहीं ना कहीं वुड्स रिएक्शन जैसा है। ठीक है, similar to Wurtz reaction. Wurtz reaction जैसा ये होता है कोल्बेज इलेक्ट्रोलिसिस, आपको रेडिकल जनरेट करना है, कंबाइन करके आपका प्रोडक्ट मिल जाता है। बस ध्यान इस चीज का रखना है कि ये आर ग्रुप अगर थ्री डिग्री का हो जाए तो नॉर्मल रेडिकल रिएक्शंस नहीं है, उस केस में आपको बनता है एस्टर। तब क्या करना है, तब ये पूरा कंपाउंड एज इट इज लिखो उसको, आर सी ओ आर, ठीक है, और साथ में जो आर ग्रुप है उसी को कंबाइन कर दो, तो ये बन गया आर। इसको क्या बनेगा, अब की बारी ये एस्टर बनेगा। तब नॉर्मल कॉम्बिनेशन नहीं हो पाता थ्री डिग्री में, स्टेरिक हिंड्रेंस का केस है, तो आप क्या करेंगे, एस्टर बना देंगे। अदरवाइज नॉर्मल आपका एल्केन बनता है, यहाँ पे नॉर्मल एल्केन बनेगा, पर यहाँ पे थ्री डिग्री में आपका एस्टर बन जाता है। कैसे करेंगे इसको देखो जरा, यहाँ पे जैसे क्वेश्चन कर दे रहा हूं आपको मैं, ये है मेरे पास, तो ये क्या है मेरे पास नॉर्मल आई थिंक ये थ्री, थ्री डिग्री नहीं है, एक दो तीन, तीन है, तो एक ये रेडिकल एक ये रेडिकल कंबाइन करोगे तो क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच छह, ये प्रोडक्ट आ गया। इसका करते हैं, ये क्या भैया, ये थ्री डिग्री है, ठीक है, थ्री डिग्री आ गया, तो इस केस में तो आपको एस्टर बना, बनाना पड़ेगा। तो कैसे बनाएंगे, ये देखो, ये आ गया मेरे पास सी डबल बॉन्ड ओ, और यही आर ग्रुप कंबाइन रिकम्बाइन होता है, तो ये मेरा एस्टर बन जाएगा। अच्छा इधर क्या करना है, इधर आप देखोगे पहले तो रेडिकल बनता है फर्स्ट स्टेप में, फर्स्ट स्टेप में रेडिकल बनता है, ये रेडिकल बना, ये रेडिकल बना, इधर से भी रेडिकल बनेगा, इधर से भी रेडिकल बनेगा। दो रेडिकल जब वन टू पोजीशन पे हो, वन टू पोजीशन पे हो तो आपस में कंबाइन करेंगे, वो वो आपस में कंबाइन करते हैं। ऐसा मत करना यहाँ पे एक और बना के वो कर देना, क्यों? क्योंकि हमेशा intra attack is faster than inter attack. Intra attack हमेशा इंटर अटैक से फास्ट होता है। कहने का मतलब ये कि आपको पास में पॉसिबल है, ऑब्वियसली पास है तो जल्दी रिएक्शन करेंगे, दूर वाले को रिएक्शन मुश्किल होता है। तो ये आपको जो प्रोडक्ट देंगे इस केस में वो क्या करेंगे, वो आपको एक एल्कीन दे देगा, ठीक है। चलो अब यही हरकत यहां करेंगे, यही आ गया, यही आ गया। इस केस में ये कौन सी पोजीशन पे है, ये अब ये एक रेडिकल यहां, एक रेडिकल यहां, वन टू थ्री फोर, ये था वन टू पोजीशन। वन टू पोजीशन पे तो आपको एल्कीन मिलता है, पर वन फोर पे क्या करेंगे, आपस में इनको कंबाइन कर दो, ये भी इधर आ जाएगा, ये भी इधर आ जाएगा, तो यहां पे कुछ आपको बाइसाइक्लिक कंपाउंड सा मिलेगा, प्रोडक्ट आपका कुछ ऐसा हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखना है जब भी कभी आपके पास कॉल्बेज इलेक्ट्रोलिसिस में वन टू के अलावा कुछ आ जाए तो आपके बाइसाइक्लिक बनेंगे, वन टू आ जाएगा तो एल्कीन बन जाएगा, ठीक है। तो हो गया थोड़ा कॉल्बे। आगे आते हैं हंसडाइकर रिएक्शन पे। इसमें होता है silver salt of carboxylic acid. Carboxylic acid silver salt लेना है, ब्रोमीन इन सीसीएल फोर के साथ हीट करा। प्रोडक्ट कैसे जनरेट करना, पहले प्रोडक्ट बता देता हूं। वो है आपके पास आरबीआर प्लस आपको मिलेगा CO2 प्लस आपका एजीबीआर, ये आपका प्रोडक्ट है। अब इसको लाने का तरीका है, शॉर्टकट है, वो क्या है, आप यहां पे इस तरह से ब्रेक कर लो, ये देखो बी आर बी आर ऐसे लिखना, आर और बी आर, तो प्रोडक्ट क्या मिल जाएगा, आरबीआर प्लस इधर से कुछ नहीं है तो C O two plus A G B R. इस तरह से आप प्रोडक्ट को शॉर्ट में जनरेट कर सकते हो, वही चीज मैंने यहाँ पे लिख दी, ठीक है। तो बस आपको क्या करना, आर ग्रुप को आर ग्रुप के साथ जो भी ये आर ग्रुप है इसके साथ ब्रोमीन लाना है, मेन चीज तुम्हारी ये याद रखनी है, ठीक है। जैसे क्वेश्चन करते हैं तो ये मेरा आर ग्रुप है, तो मैं इस आर ग्रुप के साथ एक ब्रोमीन जनरेट कर दूंगा। तो इस आर ग्रुप के साथ मैंने क्या कर दिया, एक ब्रोमीन जनरेट कर दिया, प्लस CO2 और AgBr क्या हो जाएंगे, मेरे साइड प्रोडक्ट्स हो जाएंगे। तो इस तरह से मैं क्या कर सकता हूं, ये प्रोडक्ट्स को जनरेट जल्दी जल्दी कर सकता हूं, ठीक है। ये हो गया मेरे पास। आगे आता है dry distillation. Dry distillation of calcium salt, इसमें क्या होता है, इसका नाम कैल्शियम कार्बोनेट निकालने का है। कैल्शियम कार्बोनेट निकालने कहां से निकलेगा, ये देखना जरा, C A C O three, C A C A हो गया सी ओ थ्री, तो ये मेरे पास आई थिंक ओ थ्री बन गया। देखना तो सी ए सी ओ थ्री ये आपको निकालना है एक तो, तो एक तो मैंने कैल्शियम कार्बोनेट निकाल दिया, प्लस जो भी पीछे बच रहा है I think R prime C O R, तो ये बच गया आर प्राइम सी ओ आर। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, यहां से भी अगेन क्या है, अब कैल्शियम कार्बोनेट निकल रहा है पूरे का पूरा, इस तरह से निकाला जा सकता है। वो वो अलग बात है कि इसको जब आप हीट करते हो तो सीओ और CO2 में ब्रेक कर जाता है, ठीक है। सिमिलरली इसको करते हैं जरा, जैसे क्वेश्चन है तो ये मैंने क्या करा, ये मैंने यहां से CaCO3 बाहर निकाला, प्लस क्या हो जाएगा, प्लस देख लो MEET का ये, तो एक तरफ Me लगा दो, एक तरफ आप इथाइल ग्रुप लगा दो, लो प्रोडक्ट जनरेट हो गया आपका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं towards the last reactions, that is heating effect. Heating effect में ध्यान रखना है, दो तरह के हीटिंग इफेक्ट्स मैं आपको करवा रहा हूं। एक है हाइड्रोक्सी carboxylic acid, मतलब एक तरफ कार्बोक्सिलिक एक ही कंपाउंड में एसिड भी है और OH ग्रुप भी है, और एक है डाइकार्बोक्सिलिक एसिड्स। इनको हीटिंग करते हैं। कैसे करना है, सबसे पहले आपके हाइड्रोक्सी carboxylic acids पढ़ेंगे। ये अल्फा बीटा गामा डेल्टा चार मैं आपको पढ़ाऊंगा। कैसे करना है, अल्फा मतलब ये carboxylic acid है, उसके अल्फा पोजीशन पे हाइड्रोक्सी लगा हुआ है। इसको कैसे करते हैं, यहां से आपको वाटर निकालना है और यहां से आपको वाटर निकालना है। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा इस केस में, देखना, इस केस में आपका प्रोडक्ट ये बनेगा ओ, ये CO आ गया, यहां से आपका ये आ गया, इधर आर ग्रुप लगा हुआ है, इधर से सी डबल बॉन्ड ओ, इधर ओ और इधर आपका आर। इसको बोलते हैं dilactone, this is called dilactone, ठीक है। ये डाइलेक्टॉन फॉर्मेशन हो जाएगी अगर आपका अल्फा हाइड्रोक्सी आप हीट कर रहे हो, ठीक है। निकलता क्या है, दो मोल्स ऑफ वाटर आपके रिलीज हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, next is beta hydroxy. Alpha beta, beta पे है तो क्या करेंगे इस केस में, इस केस में भी वाटर बाहर निकलता है, बस अब की बारी जो तरीका है वो थोड़ा अलग है। अब यहां पे बन जाता है आपका साथ में एल्कीन, मतलब आपको अल्फा बीटा अनसेचुरेशन आपकी हो जाएगी अगर बीटा हाइड्रोक्सी है। अच्छा, अगर हमारे पास गामा हाइड्रोक्सी है, अल्फा बीटा गामा, तो इस केस में क्या हो जाएगा, इस केस में आपका नॉर्मल एस्टेरिफिकेशन रिएक्शन होता है। एस्टेरिफिकेशन याद है, क्या करना है आपको मैं तरीका बताता हूं। यहां से H और यहां से OH, अभी भी वाटर निकलेगा, तो आप सोच लिया करो ये जो ऑक्सीजन है ना, इसने इसके ऊपर अटैक किया होगा। तो मैं क्या करता हूं, मैं जनरली इसको वन बोलता हूं, इसको टू, इसको थ्री, इसको फोर, इसको फाइव। तो फाइव मेंबर्ड रिंग बन रही है जिसमें एक ऑक्सीजन होगा। तो फाइव मेंबर्ड रिंग है जिसमें एक क्या मेरा ऑक्सीजन। लो नंबरिंग कर देते हैं, ये ऑक्सीजन पांच पे है तो ये चार तीन दो एक, एक पे क्या लगा है, एक पे मेरा सीओ लगा है, दो पे कुछ नहीं, तीन पे कुछ नहीं, चार पे मेरा एक आर ग्रुप लगा है, चार पे मेरा आर ग्रुप लगा है। तो ये बन गया मेरा यहाँ पे कंपाउंड, साइक्लिक एस्टर बन गया एक तरह से। यस, तो एक आपको यहाँ पे साइक्लिक एस्टर मिलेगा। ठीक है, अगला करते हैं, नेक्स्ट इज डेल्टा। तो अब इसमें भी सेम ही चीज है, आपको क्या करना है, यहां से H और O2 उड़ाना है, इसको इसके ऊपर अटैक करवाना है। तो one two three four five six, तो अब छह मेंबर की रिंग बनेगी जिसमें एक क्या होगा, ऑक्सीजन होगा। ये one two three four five six, देखो जरा वन पे टू पे आर ग्रुप है, टू पे आर ग्रुप है, थ्री पे कुछ नहीं, फोर पे कुछ नहीं, फाइव पे कुछ नहीं, सिक्स में, सिक्स पे सीओ ग्रुप है, तो सिक्स पे लगा दिया आपने सीओ ग्रुप। अगेन एक साइक्लिक एस्टर आपका यहाँ पे बन जाएगा। ठीक है, तो ये आपके रिएक्शंस हो गए कौन से वाले, जिसमें आपको hydroxy alpha beta gamma delta, इनको आपको हाइड्रोक्सी carboxylic acids को हीट करना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, next is heating of dicarboxylic acid. और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आए हैं, इससे बहुत बार क्वेश्चंस आए हैं। क्या है डाइकार्बोक्सिलिक एसिड, मतलब आपके पास दो एसिड ग्रुप है, इधर भी COH है, इधर भी COH है। अब इसको हम लोग जनरल फॉर्मूला में अगर ब्रेक करें तो बीच में कितने कार्बन आ रहे हैं, CH2 कितने चेन्स आ रहे हैं, उसके ऊपर नाम होता है। अगर कोई भी नहीं आ रहा तो जीरो, ठीक है, एक आ रहा है तो CH2 लिखा होगा, इसी तरह से ग्रुप चलता रहता है। जीरो को हम लोग बोलते हैं ऑक्सैलिक एसिड, वन को मेलोनिक एसिड, टू को सक्सिनिक एसिड, तीन को ग्लूटारिक एसिड, चार को एडिपिक एसिड, पांच को पिमेलिक एसिड, छह को सुबेरिक एसिड। कैसे याद रखना है, आपके सामने है O M S G A P S. Short form इसकी क्या है, एक ट्रिक है, O my son go away please, O my son go away please, या O my student go away please, जैसे आपको याद रखना है। ओ एम एस जी ए, बस प्लीज में पी और एस आपके दोनों आ जाएंगे। ठीक है, इस तरह से आप क्या कर सकते हो, उसको याद रख सकते हो। इंपॉर्टेंट है याद करना क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चन आए हैं। कैसे इसके हीटिंग में आपको बता दिया, अगर स्ट्रक्चर जानना है तो मैं स्ट्रक्चर बनाए हुए हैं यहाँ पे। क्या करना, कुछ नहीं यार, अगर आप जीरो मतलब इसको हटा दोगे तो क्या बनेगा, तो आपका पहला ऑक्सैलिक एसिड बनेगा, एक डालोगे तो मेलोनिक एसिड, दो डालोगे सक्सिनिक एसिड, तीन डालोगे ग्लूटारिक एसिड, चार में एडिपिक, पांच में पिमेलिक और यहाँ पे सुबेरिक। ठीक है, ये आपके आगे एसिड्स। मेरा काम है तुम्हें इनको हीट करके बताना। हीट करने के तरीके हैं, इसमें इनफैक्ट मैं एक एडिशन भी कर रहा हूं, मैं आपको पहले ये आ रहा है आपका फॉर्मिक एसिड, इसको भी हीट कर, इसको फॉर्मिक एसिड बोलते हैं, तो this is your formic acid, इसको भी हीट करके दिखाता हूं। यार इसमें निकलता है सीओ और वाटर, ये निकालेगा सीओ और वाटर आपका यहां से निकल जाता है। ऑक्सैलिक एसिड है तो जो पहले दो आ रहे हैं सीओ भी निकलता है, इस केस में एडिशनली CO2 निकलता है और आपका वाटर निकलता है, ठीक है। ये हो गया आपका, ये होगी गैसेस, पहले दो की तो याद ही रखो डायरेक्टली आपका ऑक्सैलिक एसिड था, ठीक है, इसमें तो आपको गैसेस डायरेक्ट याद रखना ये होती है। अब इन दोनों को माइनस कर दो, इन दोनों को माइनस करोगे क्या बचेगा, सीओ से सीओ जाएगा, वाटर से वाटर जाएगा, पीछे CO2 निकलेगा, मतलब इसके अंदर मेरे को CO2 निकलने वाला है। प्लस अगर मैं CO2 निकाल देता हूं, और याद है ये तो पहले भी करा हुआ है, मेलोनिक एसिड क्या होता है इस केस में, याद है अल्फा, मतलब अल्फा पोजीशन पे CO strong minus M group लगा हुआ है, ये पहले भी कर चुके हैं। यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, CH3COOH। ऐसे कर लो या फिर तुम्हें जैसे मैंने ऊपर से बताया वैसे कर लो। तो मेलोनिक एसिड को आप इस तरह से कर सकते हो। पहले तीन का केस आप गैसेस का याद रखना। इसके अलावा मैंने सबको सेग्रीगेट कर दिया है। अगर वन फोर आता है या वन फाइव आता है, जैसे ये वन फोर आ गया, ये वन फाइव आ गया, इसमें क्या करना है, सीधा सीधा वाटर निकलेगा। देखो जरा, यहां से आपको वाटर को बाहर निकालना है। अगर आप वाटर को निकाल देते हो तो फिर कोई चीज है, क्या बनेगा पीछे देखना जी, ये आ गया आपके पास, नंबरिंग कर लो अगर आप चाहते हो, one two three four five, तो फाइव मेंबर रिंग बनेगी आपके पास, जिसमें एक मेंबर आपका ऑक्सीजन होगा, ठीक है। ऑक्सीजन को वन बोला है, फिर two three four five, two पे क्या है, सीओ ग्रुप है, थ्री फोर पे कुछ नहीं, फाइव पे क्या है, सीओ ग्रुप है। तो आई थिंक एक साइक्लिक क्या बन रहा है, साइक्लिक एनहाइड्राइड यहाँ पे मेरे पास बन के आ रहा है, प्लस मेरा वाटर क्या हो जाएगा, यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। सिमिलरली हरकत यहाँ पे करोगे आप, क्या हो जाएगा, वाटर बाहर आ जाएगा प्लस साइक्लिक अमाइड। तो फिर वही वाली बात, one two three four five six, यहाँ पे देखोगे सिक्स मेंबर्ड बनेगा, ठीक है, और इधर ओ आ जाएगा, इधर ओ आ जाएगा, ठीक है, ये देख लेना यहाँ पे जगह कम है। तो इस तरह से आप इसको बना सकते हो। अगला करते हैं, नेक्स्ट इज अगर आपको वन सिक्स बनाना है, वन सिक्स या वन सेवन, अगर ये आते हैं इसमें से CO2 भी निकलेगा, वाटर भी निकलेगा। तो एक बार CO2 निकाल दो एक जगह से, एक जगह से वाटर निकाल दो। अगर दोनों को निकालोगे तो ये मेरे पास यहां पे कितना आएगा, देख लो जरा, एक दो तीन चार पांच, पांच मेंबर का कीटोन, तो पांच मेंबर का कीटोन बन जाएगा, प्लस मेरा CO2 water मेरे बाहर निकल जाएंगे, ठीक है। ये हो गया हमारे पास। सेम हरकत आप वन सिक्स वन सेवन दोनों में कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इज अगर वन एट एंड ऊपर वाले आगे, वन एट एंड वन एट से ऊपर अगर कुछ भी आता है तो आप सीधा सीधा क्या करना, आप यहां से ना, अब इसमें होता है पॉलीमराइजेशन, यहां रिएक्शन जो होता है वाटर निकलता है और पॉलीमराइजेशन कैसे, वाटर कहां से निकलेगा, एक तो वाटर आपका यहां से निकलता है, ठीक है, एक H यहां से, मतलब आप इसको ऐसे तरह से यहां से भी निकल जाएगा और यहां से भी आपका H निकल जाता है। तो पॉइंट ये है, यह भी मतलब वाटर बन जाएगा। तो इसको ना इस तरह से शो करते हैं हम लोग, शो करने का तरीका बता देता हूं आपको मैं। ये आएगा कुछ इस तरह से, CO सी एच टू, फिर सी ओ, फिर यहाँ से ओ, सी ओ, सी एच टू और फिर आया सी ओ। अब ये कंटिन्यू होता रहता है, इधर भी एन टाइम्स जाएगा और इधर भी एन टाइम्स जाएगा, इस तरह से कंटिन्यू होता रहेगा। पूरी ओ वाली चेन यहाँ पे एक जगह ओ लगा दो अगर आप चाहते हो तो इस तरह से कंटिन्यू रहेगा। ये पॉलीमराइजेशन में हम लोग पॉलीमर्स में पढ़ते हैं, आपका तो अब चैप्टर हट ही गया, ठीक है। चलो अब आते हैं towards the last reaction, that is electrophilic aromatic substitution. अगर आप देखोगे बेंजोइक एसिड कैसा ग्रुप है, ये एक मतलब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, माइनस एम ग्रुप है, which means it is electron withdrawing. और जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होते हैं किस तरह से काम करते हैं सर, वो आपके मतलब मेटा डायरेक्टर्स होते हैं, डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है और मेटा डायरेक्टर्स है। एक तो डीएक्टिवेटिंग होंगे ये, ठीक है, और दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा ये मेटा डायरेक्टर होंगे। तो बस खत्म question, this these are meta directors, तो मेटा डायरेक्टर हो जाएगा। अब कैसे करें क्वेश्चन, तो आपको बस इलेक्ट्रोफाइल देखना है, इसमें से कौन सा निकलता है, इस पूरे में से मेरा NO2 plus निकलता है, तो बस मेटा पोजीशन पे NO2 plus लगा दो, तो ये क्या हो जाएगा, ये मेरा carboxylic acid है और मेटा पोजीशन पे मैंने क्या लगा दिया NO2। Br in iron, इसमें से मेरे को ब्रोमीन प्लस मिलता है, तो क्या हो जाएगा, ये मेरे पास यहाँ से COH है और यहाँ पे क्या लग जाएगा, यहाँ पे मेरा ब्रोमीन लग जाएगा मेटा पोजीशन पे। तो चलो ये हो गए यहाँ पे सारे के सारे रिएक्शंस। अब करते हैं कुछ PYQs, ठीक है। Reactions are all completed, carboxyl complete हो गया है, PYQs करते हैं। पहला है R M G X in right sir Y, तो आपको वाई बताना है क्या है। तो मैंने बताया आर एम जी एक्स कैसे देखते हैं, ये माइनस और ये आपका प्लस, ये क्या करेगा, CO2 पे अटैक करेगा, तो ये CO2 है, इसके ऊपर इसने अटैक करा तो क्या मिलेगा, R C O O minus, और साथ में जहां ओ माइनस होता है वहां पे साथ में एम जी एक्स प्लस लग जाता है आपका। तो देख लो जरा कौन सा मैच कर रहा है, R C O, R C O M G X, तो ये हमारा करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इज दिस क्वेश्चन. इसके अंदर कह रहा है, अ, N A O X plus ये, तो आपने क्या करा, आपने CO2 उड़ा दिया। तो यार ये देख रहे हो कौन सा है, CO2 उड़ा रहे हो, NaOH plus X, I think CO2 decarboxylation हो रही है, कौन सी वाली है ये, वो सोडा लाइम वाली, तो सोडा लाइम चाहिए, NaOH plus X, X बताना कौन सा है, तो X क्या हो जाएगा, CO हो जाएगा। ये कौन सा है, सोडा लाइम वाला रिएक्शन है। देखिए रिसेंट ईयर क्वेश्चन है 21 का, वो 22 का था, ये देखो पिछले साल, ये उससे पिछले साल, ठीक है। अगला करते हैं, एक क्वेश्चन और आया, ये तो नेम रिएक्शन के ऊपर आया हुआ है, देखो नेम रिएक्शन के ऊपर पूछ लिया। अब इस ये क्वेश्चन तभी होगा जब आपने एल्डिहाइड रिवाइज कराया, नहीं तो फिर नहीं हो रहा, ठीक है। ये कौन सा रिएक्शन है, ये आपको अगर याद हो CO plus H C L, I think ये रिएक्शन हमारा गेटरमैन रिएक्शन आ रहा है, तो ये गेटरमैन कूच आ रहा है, तो ये क्यू, ए का बन गया क्यू, ये इसके साथ मैच करेगा। ये आपका आई थिंक वो वाला, आ, ये आ गया हमारा आइडोफॉर्म, तो ये आ गया हमारा हेलोफॉर्म दिया है, तो ये आपका आर हो गया। अच्छा ये क्या है, ये एस्टेरिफिकेशन हो गया ना, यहाँ से एस्टेरिफिकेशन होएगा, ये एस्टेरिफिकेशन, तो ये हमारा एस हो जाएगा। ये क्या है, रेड फॉस्फोरस और हेलोजन, ये हो गया एच वी जेड रिएक्शन, तो ये हमारा पी हो गया। ए का क्यू बी का आर, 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 यही ऑप्शन मेरे को सही लग रहा है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इज दिस क्वेश्चन। तो ये हमारे पास क्या है, स्ट्रॉन्ग हीटिंग, सीधा सीधा अमोनिया डाल के स्ट्रॉन्ग हीटिंग। तो ये आपका वही वाला रिएक्शन हो गया जो बताया था पहले। अगर आप अमोनिया डाल के हीट करते हो तो पहले अमोनिया डालोगे तो सॉल्ट बनता है, मैं सीधा सीधा अमाइड बना देता हूँ, ठीक है, क्योंकि हीट भी करा साथ साथ, और इस अमाइड्स में से अमोनिया निकल जाता है तो लास्ट में प्रोडक्ट मेरा ये बचता है, दैट इज ये मेरा एनएच लास्ट में बचेगा, तो ये मेरा प्रोडक्ट आ जाएगा। तो option B is the correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इज दिस क्वेश्चन, कह रहा है रेट ऑफ द रिएक्शन, ये आपने न्यूक्लियोफिलिक, वही कौन सा रिएक्शन है, एस एन ए रिएक्शन में कहता है सबसे जबरदस्त रिएक्शन कौन देगा, जेड कौन सा होगा। तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, यहाँ पे आपको देखना रहता है ग्रुप कैसे हैं। ये प्लस एम शेयर्ड करता था जो कि बर्बादी है, ये आपका माइनस आई करता है, ये प्लस एम स्ट्रॉन्ग करता है, ये भी प्लस एम करता है, तो ये तो सब प्लस एम वाले हैं, एक ही डीएक्टिवेटिंग है, दैट इज क्लोरीन, ठीक है। ये वैसे आपको रिएक्शन भी बता दिया था मैंने। इस पे आ जाते हैं, correct order of strength of carboxylic acid, acidic strength बतानी है, माइनस आई माइनस एम देखने हैं। इसमें देखो भैया सब कुछ कॉमन है, यहाँ पे नो इफेक्ट लगेगा। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे कितने पोजीशन पे, ये देखो एक दो, दो पोजीशन के बाद आपका ऑक्सीजन आ रहा है, यहाँ पे एक दो तीन, तीन पोजीशन के बाद ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन कैसा है, एक माइनस आई ग्रुप है, तो माइनस आई पे लगाते हैं रूल डी एन पी। तो यहाँ पे कम डिस्टेंस है तो दो मेरा सबसे ज्यादा एसिडिक होएगा, फिर मुझे लग रहा है मेरा तीन होगा, फिर मुझे लग रहा है मेरा एक होगा, ये में कोई भी नहीं है, टू थ्री वन, तो option D is the correct answer, ठीक है। And with this we have come to the end of the mind map. उम्मीद करते हैं ये माइंड मैप आपको थोड़ा सा शॉर्ट में एंड क्रिस्प में आपने इससे सारे टॉपिक्स को रिवाइज किया होगा। मैं फिर से एक ही चीज बोलूंगा, ये माइंड मैप्स रिवीजन होते हैं, एक बार टॉपिक पहले अगर आपने पढ़ रखा है तभी इनकी क्लैरिटी आपको बहुत अच्छे से आएगी, और एल्डिहाइड कीटोन्स ऑब्वियसली पढ़ोगे तो ये रिएक्शंस बहुत जल्दी आपके निकाले जा सकते हैं, ठीक है। तो with this, this is your Nikhil sir signing off, bye bye.